ऐसे और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाएँ।
Hello all of you, my name is Saleha, I am from Govandi Baiganwadi Chikkalwadi area से हूँ। मेरा काम एजुकेशंस और हेल्थ एंड सैनिटेशंस के ऊपर लड़कियों के सेशंस लेती हूँ। जैसा कि आप, आप बचपन में क्या सोचते थे? खेलना है मुझे, घूमना है। वैसे मेरी भी एक ऐसी थी, मैं घूमती थी तो जैसे कि लड़कियाँ जाती थी, हमारे यहाँ एक सेंटर था अपना ले नाम का, वहाँ पे सभी लड़कियाँ जाती थी, अ, स्वच्छता के ऊपर, अ, सेशन सुनती थी। तो वैसा मुझे लगा क्यों ना मैं भी जाऊँ, तो मेरी मम्मी को बिना बताए मैं चले गई। वहाँ गई, मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर बाद में जब उन्होंने, उन लोगों ने हेल्थ के बारे में बताया तो मुझे लगा ये सब अभी से मुझे क्यों बता रहे, सही ना, अभी से मुझे ये सब क्यों बता रहे। फिर मैं, अ, सबके माइंड में क्वेश्चंस रहते हैं कि क्यों ऐसा बता रहे हैं। तो मैं आई घर पे, मेरी मम्मी से बताने लगी कि ये सब क्या बता रहे हैं। फिर मैंने अपने सोचा मम्मी देखो दीदी, फिर दीदी को भी बताया सब बात मैंने। ऐसे करके मैं सेंटर में जाती थी आती थी। जब मेरा टेंथ की पढ़ाई हुई, टेंथ की, आप लोग का क्या कहना है कि टेंथ आप जब पढ़ लेते तो आपकी ख्वाहिश क्या रहती है? सबकी ख्वाहिश रहती है ना कि मैं आगे इलेवेंथ जाऊँ, कॉलेज लाइफ देखूँ कि कैसी होती है कॉलेज लाइफ। वैसे मेरी भी एक सोच थी, पर मेरी दीदी ने प-, नाइन्थ के बाद उन्होंने ड्रॉप आउट हो गया था, जिसके कारण हमारा इलाका सेफ नहीं है, जिसके कारण सबके पेरेंट्स चाहते हैं कि उनकी बेटियां पढ़े, बेटे पढ़े, सबके पेरेंट्स का है, पर कोई एक ऐसी वजह निकल जाती है जिसके कारण उनको चुप बैठ जाना पड़ता है, नहीं बोलना पड़ता है। वैसे मेरी भी एक हालत थी कि मेरे टेंथ के बाद मेरे पापा ने नहीं बोल दिया था, क्योंकि वो बिल्कुल भी एक भी क्लास नहीं पढ़े पापा, क्योंकि उनको बचपन से माँ बाप का प्यार ही नहीं मिला था, वो बचपन से ही बाल मजदूरी करे हैं। वैसे ही मुझे भी कहते थे कि लड़कियां हैं, सबके पेरेंट्स कहते हैं कि लड़कियां हैं आज हमारे घर पे पढ़ेगी, बाद में उसको वहाँ जाके वही काम करना है, घर के काम करना है, सबके पेरेंट्स की सोच होती है। तो वैसे मैंने मेरे पापा को बोला कि दीदी तो नहीं पढ़ी, पर मैं पढ़ के ज़रूर कुछ बन के दिखाऊंगी, कुछ ऐसा करूंगी शायद से वो आ, एक लड़के के रूप में दिखाऊंगी सही। तो मैं मेरे पापा को कन्विंस करी, नहीं हुए कन्विंस। सही में एक सर टीचर को कन्विंस करना इजी होता है, पेरेंट्स को एक एग्जाम्पल, जैसा कि अगर हम एक फ़ोन खरीदते हैं तो पेरेंट्स को बोलते हैं इसमें ये फीचर है, ये है, तब वो जाके हमको मिलता है उसकी खूबियाँ बताते। वैसे मैंने भी बोला कि मुझे भी पढ़ने का शौक़ है, पापा मैं कुछ करके दिखाऊंगी, नहीं यकीन है अगर मैं पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं ली तो मुझे छुड़ा देना, मैं नहीं पढ़ूंगी। एक ऐसे सर थे हमारे सेंटर के, सनाउल्ला सर ने, उन्होंने थोड़ा बात किया मेरी मम्मी से और पापा से कि अगर जब तुम्हारी लड़की पढ़ना चाह रही है तो क्यों ना इसको आगे बढ़ाओ आप। वैसे सपोर्ट में मेरी एक रूपाली मैम है, वो भी मेरे पापा को आज भी क्वेश्चंस रहते मेरे पापा के दिमाग में, बाहर जा रही है, क्यों जा रही है, किस वजह से जा रही है, वो क्वेश्चन क्लियर करते हैं, बताते। ऐसी मैं ही एक लड़की नहीं हूँ, मेरी जो सहेलियाँ हैं उनको भी मैंने बोलती थी तुम लोग पढ़ने जाओ, मेरे को तो पढ़ने नहीं मिलने वाला, तुम लोग को अगर जब मिल रहा है पढ़ाई के लिए तो जाओ। उन लोग भी सोचते थे कि नहीं तू नहीं जा रही तो मैं भी नहीं जाऊंगी। उन लोग की मम्मी को जाके बोलती थी आंटी भेजो ना स्कूल, भेजो ना। क्या बोलते, क्या तू चढ़ाने आई है, क्या चढ़ा रही है, खुद तो स्कूल जाती नहीं और मेरी बेटी लोग को बोलने आई है कि स्कूल भेजो। तो मैं ऐसे ही जाती थी, उन लोग दरवाज़ा बंद कर देते थे, मुझे झिड़की दे देते थे, मीन्स अजीब सी बातें बोल देते थे, खुद तो पढ़ रही नहीं है और आ, मेरी बेटियों को आके चढ़ा रही है। मैंने ठीक है, मैंने कहा पहले मैं अपने घर वालों से क्यों ना शुरुआत करूँ, खुद से शुरुआत करेंगे तब जाके हम दूसरों को सही में बोल सकते हैं। तो मैंने खुद की पढ़ाई के लिए बहुत से स्ट्रगल्स किए, जैसे कि मेरे पापा को मनाना, मेरी मम्मी को बहुत सारी बातें बोलना कि अरे मम्मी पढ़ाई के बाद देखो क्या क्या होता है, ऐसे ऐसे काम होते हैं, जॉब होते हैं, जॉब करूँगी अगर शादी हुई कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो गया तो जॉब भी कर सकती हूँ मैं। मम्मी बोलती नहीं ज़रूरत नहीं है। फिर बहुत कन्विंस करने के बाद एग्री हुए मेरे घर वाले, मेरे पापा हुए। मैंने इलेवेंथ दिया। इलेवेंथ में जब मैं गई तो ऐसे ही सकाळ न्यूज़पेपर होता है, मराठी सकाळ न्यूज़पेपर, उसमें मेरा इंटरव्यू हुआ। कभी हमारे घर पे कोई न्यूज़ रिपोर्टर नहीं आए थे। फर्स्ट टाइम जब वो आए तो मेरा इंटरव्यू लिया, तो मैं बहुत खुशी खुशी सब अपनी स्टोरीज़ बता दी, उनको भी अच्छा लगा। उन्होंने अपने इंटरव्यू में मुझे सेलेक्ट कर लिया और फिर बाद में कुछ दिन बाद उन्होंने डाल भी दिया मेरे पेपर में। फिर ऐसे ही हमारे यहाँ पे महाराष्ट्र लेवल पे सावित्रीबाई फुले अवार्ड होता है, जो हर महिलाओं को, महिलाएं जो होती है जो अपनी कम्युनिटी में कुछ अवे करती, कुछ अच्छा काम करती, जैसे कि शादी के बाद भी कुछ महिलाओं को पढ़ने का शौक़ रहता है तो वो खुद ही नहीं पढ़ पाती है, पर वो सोचती है मैं अपने बच्चों को पढ़ाऊँ, फिर भी उनके सास ससुर जो रहते वो मना करते। तो एक ऐसी ही महिला ही थी जो अपने घर में बालवाड़ी खोल के रखी थी, बच्चों को खुद के फंड से पढ़ाती थी, उन लोग को नॉमिनेट करते थे। वहाँ के सर लोग ने सोचा जब महिला काम कर रही है तो ये एक इतनी सी लड़की कर रही है, क्यों ना हम इनको भी नॉमिनेट करें। इनो वो सर लोगों ने आए मेरे घर पे, बात की, मेरी मम्मी से बात की कि तुम्हारी लड़की इतने सारे काम करती है, पढ़ाई की शौक़ है, क्यों आप लोग सपोर्ट नहीं करना चाह रहे थे। बहुत सारे क्वेश्चंस किए।
पर जब वो नॉमिनेशंस का टाइम आया तो उन्होंने ये बात की कि तुम्हारी लड़की बहुत आगे जाएगी, पर हम जब बुलाएंगे, एक जनवरी को वहाँ नॉमिनेट किया गया तो वहाँ बोला गया कि देखो पेरेंट्स हैं, सबकी मम्मी को सबके बारे में, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, घर में मम्मी रहती है दिन भर, तो उनको हर स्टोरी पता रहती कि मेरी बेटी कहाँ जा रही है, क्या काम कर रही है, क्या नहीं कर रही है, सब पता रहता है। पर पापा जो शाम से सुबह से गए हुए शाम को आते हैं तो उनको इतना पता नहीं रहता, शायद से उस कारण की वजह से मुझे मना कर रहे थे और हमारे इलाके में सेफ्टी नहीं है, तो लड़कियां डरती थी जाने के लिए स्कूल। तो वैसे ही जब वहाँ नॉमिनेट के लिए बुलाया गया मुझे, तो बोला कि अपने पापा को बुलाओ। बेचारों ने बहुत दो से तीन बार मेरे पापा को भी कॉल करके बोला कि नहीं आप आओ, आप तो देखो तुम्हारी बेटी क्या कर रही है, शायद से तुम समझ तो सको किस वजह से तुम मना कर रहे थे तुम्हारी बेटी को। जब मेरे पापा वहाँ आ गए, हम लोग, मेरे को फर्स्ट नॉमिनेशंस मेरा था। सही में वो उस टाइम मेरे पापा की सिचुएशन ऐसी हो गई थी कि एक ऐसा महसूस कर रहे थे कि मैं एक लड़का हूँ। उस टाइम मेरे पापा को बहुत खुशी हुई कि मैं आज शायद से रुका देता मेरी बेटी की पढ़ाई, तो शायद से ये लेवल मुझे नहीं मिल पाता। और साथ में आज हम लोग सबके पेरेंट्स डरते हैं लड़कियों को भेजने के लिए, पर अगर हम किसी को कुछ कन्विंस करना चाहे तो उसे पहले बताएं। हम लोग जैसे कि अभी अपनी कम्युनिटी छोड़ के बाहर एक ग्रुप बना के जा रहे हैं, पेरेंट्स को भी डर नहीं है, अगर एक आ रही है दूसरी नहीं आ रही, किस वजह से नहीं आ रही है, दूसरी से पूछ सकते। एक ग्रुप बना के हम लोग एक बाहर स्कूल्स में जाते हैं पढ़ने के लिए, अभी स्टडी के लिए। और साथ में मैं सोची क्यों ना education ही सिर्फ नहीं है, हाँ मैं जो इलाके में रहती हूँ वो डंपिंग ग्राउंड इलाका है, जहाँ पे बहुत सारी गंदगियाँ हैं। वहाँ पे इतनी गंदगियाँ हैं कि हम बार बार हर लोगों से नहीं बोल सकते कि हमारा काम ये करके दे सको। हम भी कभी एफर्ट्स लेना चाहिए उसमें, हमारा इलाका हमारी बस्ती है सोच के। तो मैंने एफर्ट्स लिया क्यों ना हम इसको कुछ अलग तरीके से बताएं। तो एक सेव the children करके वहाँ से हम लोगों ने फ़ोटोग्राफी की ट्रेनिंग ली। अब उसमें सोचा क्यों ना हम इसको फ़ोटोग्राफी के थ्रू हमारा इलाका बताएं। जब हम लोगों ने फ़ोटोग्राफी की अपनी बस्ती की, इतना गंदा इलाका, इतना गंदा गटर दिख रहा था, इतना गंदा बाथरूम दिख रहा था, टॉयलेट। अगर सोचो हमारे घर में एक टॉयलेट रहती है, उसको दो बार भी धुलते हैं तो कितना ऐसा लगेगा स्मेल आ रही है अभी भी। हमारी बस्ती में तो लाखों लोग हैं वही बाथरूम में जाते हैं, एक बार टॉयलेट धुली धुली जाती है।
फिर हम लोग जब वो एग्जीबिशंस रखा गया, हम लोगों ने फ़ोटो के थ्रू बताया कि ये हमारी बस्ती है, ये सब हमारी बस्ती है। वो लोग को यकीन नहीं हो रहा था क्या सही में ये हमारी बस्ती है। सही में कभी कभी हमारा 24 घंटा वहाँ रहना होता है, वो बास आती जाती रहती है, हमको अब फ़र्क ही नहीं पड़ता है क्योंकि हम वहीं से बचपन में रहे। तो इसलिए उन लोगों ने सोचा सही में हमारी बस्ती ऐसी है, सही में ये बाथरूम में ऐसी है, क्यों ना हम अपने फ़र्ज़ डालें। तब हम लोगों ने वहाँ से शुरुआत की कि हर चौल चौल में जितनी महिलाओं को हम लोगों ने बुलाया था वहाँ पे अपनी चौल को पहले साफ़ करती, फिर अगर टॉयलेट का रहता है तो वहाँ जाके उन लोगों को टॉयलेट वाले से बात करती कि दिन में एटलीस्ट दो बार तो टॉयलेट साफ़ करे, क्योंकि उसी से भी हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है, इतनी स्मेल्स आती है सब। साथ में हम लोगों ने फ़ोटोग्राफी जब की तो एग्जीबिशन में सभी लोगों को बुलाया था, बहुत अच्छा एग्जीबिशन हमारा हुआ था। फिर हम लोगों ने सोचा स्किट प्ले, कई सारे लोग का होता है स्टडी करके पढ़ाई करके समझ में आता है, शायद से कोई लोगों को होता है कि देख के समझ में आए। तो कई सारे पेरेंट्स को हम लोग जब मीटिंग में बुलाते हैं तो नहीं आने के लिए रेडी रहते हैं, कोई कुन्नक पे बैठे रहते हैं कहीं। तो हम लोग ने सोचा क्यों ना नुक्कड़ नाटक करें। नुक्कड़ नाटक फिर हम लोगों ने अपनी बस्ती में एक नुक्कड़ नाटक रखते थे हेल्थ के ऊपर, education के ऊपर। हर वीक में हम लोग जा जा के वहाँ पे नुक्कड़ नाटक करते थे ग्रुप से। फिर मैं अभी तक का मैंने 250 सेशंस ले चुके हैं हेल्थ एंड सैनिटेशन। 250 मैंने अभी तक का लड़कियों के सेशंस ली हूँ। क्यों? हमारा हक नहीं है पढ़ने का? बिल्कुल है, सबका है, सबका पहले से नॉलेज लेने का हक है। अगर यही जो हेल्थ की प्रॉब्लम होती अगर हम पहले से नॉलेज दे दें तो ये अच्छा होगा कि अगर जब वो बढ़ रहे हैं तो वो अगर गंदगियाँ कर रहे हैं तो वो पहले सोचे कि इससे मुझे क्या इफ़ेक्ट होएगा, मुझे क्या प्रॉब्लम होएगी। तो हम लोगों ने health how to use the pad उन लोगों को बताया कि हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं। ऐसे करके मैं लड़कियों के अपने ग्रुप में सेशन लेती हूँ। और हमारी बस्ती में ऐसा है कि लड़कियाँ बाहर डांस के लिए नहीं जा सकती। होता है कितने सारे के पेरेंट्स मना करते क्या डांस करेगी, क्या नाचेगी। तो हम लोग एक सेंटर में है, सेंटर में सभी लड़कियाँ इकट्ठा हो के वहाँ पे हम लोग डांस करते हैं, स्कीट्स करते हैं। ऐसे करके हम लोग की बहुत सारी two three hundred fifty girls लोग को ऐसे अवेयर किया है हम लोगों ने। तो मुझे बहुत खुशी होती कि मुझ जैसी और भी ऐसी, सिर्फ मेरी ये एक प्रॉब्लम नहीं है, ये हम सबकी प्रॉब्लम है, बस हमें नज़र नहीं आती है क्योंकि हम रोज़ यहाँ से वहाँ चले जाते।
अगर हम प्रॉब्लम देखें ना, आज भी है, हर एक चीज़ के लिए प्रॉब्लम है, फेस करें तो है। अगर आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो शायद के शायद उसके बाद जो मंजिल मिले इतनी इजी मंजिल होगी, शायद से वो सोचे भी नहीं होंगे आप कि वो मंजिल आपको मिल पाएगी। शायद से मैं पढ़ाई नहीं कर पाती तो मुझे सावित्रीबाई फुले अवार्ड भी नहीं मिल पाता, आज मैं इस लेवल पे नहीं खड़ी होती। मुझे अगर मेरी स्ट्रगल्स की हो की नहीं होती तो मेरे को ये लेवल भी नहीं मिलता। आज आप लोगों के सामने इतनी सारी स्टोरी शेयर करने के शेयर करने के लिए, अगर मुझ जैसे अगर तुमको कुछ प्रॉब्लम है, अगर education का है, छेड़छाड़ का है, तो अपनी हेल्प ले सको, जैसे कि मैंने हेल्प लिया था सर की। सबकी मम्मी ने सबकी हेल्प करती है, माँ है जो सबकी सुनती है। माँ से अपनी स्टोरी शेयर करो आप लोग, उनकी हेल्प लो, सर की हेल्प लो, शायद से आपको भी ऐसी अपॉर्चुनिटी मिले। मुझ जैसी कई सारी लड़कियाँ होगी, वो डर जाती हैं कि कैसे बात करें हमारे घर में, तो उनको भी है हक पढ़ने का। सर से अपनी बात करें, कन्विंस करें उनको भी। तो आज मैं अपनी पढ़ाई आगे करूं, जैसे कि आप लोग भी अगर पढ़े नहीं होते, आज घूमने का सबका मन करता है कि नहीं? सबका मन करता है। हम जब ट्रैवल करते हैं या रास्ते से जाते हैं, पूछते भैया कहाँ है ये रास्ता? अगर आज मैं पढ़ी हूँ तो मैं सीधा सामने लिखा होता है ये रास्ता यहाँ जाने वाला है, ये रास्ता यहाँ जाने वाला है। पढ़ी हूँ तो मैं किसी की, मुझे हेल्प नहीं चाहिए, मैं इजीली जा सकती हूँ जगह पे। अगर नहीं पढ़ी रहती तो मुझे शायद से ये प्रॉब्लम आती। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो अपनी माँ से शेयर करो, क्योंकि माँ है जो सबकी सुनती है। बस मैं आपसे सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी, सिर्फ मेरे लिए ये शायरी नहीं है, आप सभी के लिए। ज़िंदगी में कभी किसी को पाने की तमन्ना मत करो, ज़िंदगी में कभी किसी को पाने की तमन्ना मत करो, बल्कि खुद को इस काबिल बना लो कि लोग तुम्हें पाने की तमन्ना करें। Thank you मेरी स्टोरी सुनने के लिए।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।